नियंत्रण और समन्वय, अंतस्रावी तंत्र। आइए इन कुर्सियों पर आराम से बैठें। बत्तियाँ बुझा दीजिए, यदि संभव हो छाया भी बंद करें। अपनी आँखें बंद कीजिए। कोई शोर ना करें। हम मात्र सुनेंगे और अपनी कल्पनाओं का प्रयोग करेंगे। अपनी आँखें बंद कीजिए। अपने पैरों को आराम दीजिए। अपने घुटनों को शिथिल करें। अपने पेट को शिथिल करें। अपने हाथों को ढीला कीजिए। अपने कंधों को शिथिल करें। अपने छाती को ढीला कीजिए। अपने माथे को शिथिल करें। आपका शरीर इस समय क्या कर रहा है? क्या आपके हाथ काँप रहे हैं? क्या आप सीट से कूदे थे? क्या आपके हृदय की धड़कनें बढ़ी थी? क्या आपका हृदय उछल रहा है? क्या आप चीखे थे? सूचीबद्ध क्रियाओं में कार्यरत शरीर के तंत्रों की पहचान कीजिए। आपको ऐसा क्यों लगता है कि आपका शरीर ऐसा कर रहा है? आप पड़ोस के पार्क में स्केटिंग कर रहे हैं। आप अपने आँखों के कोने से एक बड़े खतरनाक कुत्ते को आपकी ओर घूरते देखते हैं। वह गुर्रा रहा है, भौंक रहा है और दांत दिखा रहा है। अचानक वह अपनी कैद से छूटता है और सीधे आपकी तरफ़ दौड़ता है। आपका हृदय उछलने लगता है, हाथों से पसीना निकलने लगता है और मांसपेशियाँ जकड़ जाती है। आप अपने स्केटबोर्ड को पकड़कर माता-पिता के कार की तरफ़ भागते हैं। जैसे ही आप दरवाज़ा बंद करते हैं, कुत्ता खिड़की पर कूदने लगता है। अब आप सुरक्षित हैं, फिर भी आपका हृदय अभी भी उछल रहा है। इस अध्याय में हम पढ़ेंगे खतरों के शीघ्र प्रतिक्रिया में कैसे अंतःस्रावी तंत्र हमारी सहायता कर सकता है और यह कैसे धीरे-धीरे हमें बच्चे से युवा फिर युवा से वयस्क में बदलता है। प्रस्तावना, क्या आप कभी रसायन की कक्षा में बैठे हैं और सोचा है कि रसायन विज्ञान हमारे साथ क्या करता है? प्रस्तावना, हमारा शरीर खुद का रसायन स्राव करता है और उनका प्रयोग कुछ क्रियाओं को नियंत्रित करने में करता है और वह मुख्य तंत्र जो इन रसायनों में समन्वय बैठाती है, उनको अंतःस्रावी तंत्र कहते हैं। आप चित्र में अंतःस्रावी तंत्र के अंतर्गत आने वाले अंगों को देख सकते हैं।
तंत्रिका तंत्र के साथ साथ शरीर के विभिन्न क्रियाओं का नियंत्रण और समन्वय अंतःस्रावी तंत्र द्वारा किया जाता है। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, तंत्रिका तंत्र, प्रतिरक्षा तंत्र तथा अंतःस्रावी तंत्र। मानव शरीर में कई तंत्र होते हैं जो उसको नियंत्रित करते हैं। इन सभी तंत्रों की कुछ मुख्य ज़िम्मेदारी है, जैसे कि ऑक्सीजन प्राप्त करना, भोजन पचाना या अप्र, अप्रयोज्य को त्यागना। प्रस्तावना। इनमें से एक जिसे आपने पूर्व कक्षाओं में पढ़ा, तंत्रिका तंत्र है। दूसरा तंत्र अंतःस्रावी तंत्र है, यह ग्रंथियों का तंत्र है। जैसे कि pineal gland, pituitary gland, thyroid gland तथा एड्रेनल Glands. अंतःस्रावी तंत्र का प्रयोग शरीर में संदेशों के प्रवाह के लिए होता है। पीनियल ग्रंथियाँ, पीयूष ग्रंथियाँ, थाइमस ग्रंथियाँ, थायराइड ग्रंथियाँ, अधिवृक्क ग्रंथियाँ, अग्नाशय ग्रंथियाँ तथा वृषण ग्रंथियाँ। आपके शरीर में मुख्य सूचना तंत्र तंत्रिका तंत्र है। आँखों की पुतलियों में संकुचन, लार स्राव में वृद्धि, श्वसनियों में संकुचन, हृदय की धड़कन का मंदन, क्रमाकुंचन और श्रावण में वृद्धि, पित्त स्राव में वृद्धि, मूत्राशय में संकुचन। तंत्रिका तंत्र एक टेलीफोन के समान कार्य करता है। संदेश एक स्थान से दूसरे स्थान भेजे जाते हैं। उसी प्रकार जैसे एक टेलीफोन आपसे एक संदेश आपके मित्र तक ले जाता है।
किंतु मान लीजिए आप एक व्यक्ति से ज़्यादा को बताना चाहते हैं। आप एक समय पर एक मित्र से बात करके सभी से बात कर सकते हैं, किंतु यह बहुत अधिक समय लेगा। जब तक आप सभी को संदेश पहुंचाएँगे, तब तक देर हो चुकी होगी। तो आप सभी मित्रों को शीघ्रता से संदेश कैसे भेज सकते हैं? मान लीजिए आप स्थानीय रेडियो station जाएँ और संदेश प्रसारित करें। ऐसा करके आप समस्त मित्रों को एक साथ संदेश सुना सकते हैं। हमारी शारीरिक क्रियाओं को नियंत्रण की आवश्यकता क्यों है? हमारे शरीर की क्रियाएँ बहुत जटिल है और उनको नियंत्रण करने की आवश्यकता है, जिससे प्रत्येक क्रिया उचित समय और उचित क्रम में क्रियान्वित हो।